Hi friends, myself Javed Nabi. Currently I am working as a planning engineer civil under Ircon International Limited. आज हम यहाँ पे फर्स्ट लेक्चर डिस्कस करेंगे estimation and costing कोर्स का। आज के इस लेक्चर में हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे Basic Concept Of Estimation के बारे में। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास एक बिल्डिंग है जिसका हमें एस्टिमेट करना है। पहले हम यहाँ पे क्वांटिटीज निकालेंगे, उसके बाद हम उसको एसओआर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, यानी शेड्यूल ऑफ रेट्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। हमारे पास निकल के आएगा बीओक्यू, यानी बिल ऑफ क्वांटिटीज। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमें कितना खर्चा आएगा और कितनी क्वांटिटी हमारे पास होनी चाहिए। सबसे पहले हम यहाँ पे समझते हैं कि estimation की मीनिंग क्या होती है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने लिख के रखा है the process of calculating quantities and cost of various items of any project. हमारे पास जो प्रोजेक्ट है उसमें वेरियस आइटम्स होते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कॉलम्स है, बीम्स है, यहाँ पे विंडोज है, डोर्स है। इसकी हमें क्वांटिटी कैलकुलेट करनी है। जैसे यहाँ पे brick work हमने किया है, प्लास्टर वर्क करना है, पेंट करना है, यहाँ पे साइट क्लीनिंग होगी, फॉर्म वर्क होगा, शटरिंग हमें लगानी है, यहाँ पे, यहाँ पे हमें स्टील लगाना है। उन सभी की क्वांटिटी हमें निकालनी है। उसके बाद हमें उसका कॉस्ट निकालना है। टोटल कॉस्ट कितना प्रोजेक्ट पे आने वाला है, टाइम ड्यूरेशन क्या होगा अगर हम प्लानिंग की बात करते हैं, इसको हम बोलते हैं estimation. अब मैं आपको यहाँ पे एक डे टू डे लाइफ की एग्जांपल से समझाता हूं कि estimation होता क्या है। उसके बाद हम देखेंगे कि एक्सेल में हम मेजरमेंट शीट कैसे बनाते हैं। अब हम आते हैं डे टू डे लाइफ की एग्जाम्पल पे। estimation अच्छे से समझने के लिए मैंने एक यहाँ पे day to day life example ली है। एग्जाम्पल थोड़ी सी फनी है, आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल हमें चिकन डिश बनाना है थ्री फ्रेंड्स के लिए। यहां पे हम बात करेंगे सबसे पहले हमें किस किस चीज की जरूरत पड़ेगी। आपको पता है चिकन बनाने के लिए सबसे पहले हमें मार्केट से चिकन लाना है। थ्री फ्रेंड्स के लिए बनाना है, लगभग हमें एक केजी चिकन मंगाना है मार्केट से। एक केजी चिकन का जो रेट है वो है टू फिफ्टी रुपीज। उसके बाद चिकन बनाने के लिए ऑयल की जरूरत पड़ेगी। ऑयल हमें वन फिफ्टी ग्राम चाहिए, फिफ्टी रुपीज का ऑयल आएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, ऑनियन डालना है चिकन में। ऑनियन हमें टू फिफ्टी ग्राम्स चाहिए। यहाँ पे आप यूनिट देख सकते हो, क्वांटिटी लिखा है, अमाउंट लिखा है, पर्टिकुलर्स यानी क्या क्या चीज आपको चाहिए, डिस्क्रिप्शन जिसको हम बोलते हैं, यहाँ पे लिखा है सीरियल नंबर। यहाँ पे अगर हम ऑनियन की बात करेंगे, यहाँ पे टू फिफ्टी ग्राम्स ऑनियन हमने लिया है जो कि आएगा टेन रुपीज का। उसके बाद हम टमाटर की बात करेंगे, टमाटो जो है वो है टू फिफ्टी ग्राम्स टेन रुपीज की। जो हमारी क्वांटिटी है वो है टू फिफ्टी ग्राम्स टेन रुपीज की मार्केट से हमें ये मिलता है।
उसके बाद हमें थोड़ा सा इसमें टेस्ट भी बढ़ाना है, उसके लिए हम डालेंगे यहाँ पे चिकन मसाला। चिकन मसाला जो हम डालेंगे 10 ग्राम्स डालेंगे और इसकी जो क्वांटिटी है हमारे पास वो है 10 ग्राम्स, 10 रुपीज़ का ये हमें मार्केट से पड़ेगा। आफ्टर दैट इसमें थोड़ा सा कलर भी होना चाहिए, तभी तो मज़ा आएगा खाने में। यहाँ पे हम क्या करेंगे, रेड चिली पाउडर डालेंगे। रेड चिली पाउडर डालने के लिए ये जो रेड चिली है ये हमें 15 रुपीज़ का पड़ेगा 10 ग्राम। उसके बाद हमें क्या करना है, जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना है, 10 ग्राम हमें यहाँ पे डालना है। यहाँ पे यूनिट आप देख सकते हो, ग्राम है यूनिट, 15 रुपीज़ का हमें ये मार्केट से पड़ेगा। उसके बाद हमें यहाँ पे डालना है सौंफ पाउडर। सौंफ पाउडर भी 10 ग्राम हमें डालना है, 10 रुपीज़ का हमें ये मार्केट से पड़ेगा। उसके बाद हमें यहाँ पे डालना है टर्मरिक पाउडर, उसका जो प्राइस है वो है 20 रुपीज़ 10 ग्राम के लिए। आफ्टर दैट इसको पकाने के लिए गैस की हमें ज़रूरत पड़ेगी, 200 ग्राम्स गैस हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, जिसका मार्केट प्राइस है 50 रुपीज। अब हम यहाँ पे समझेंगे ये जो हमें चिकन डिश बनाना है, इतने नंबर ऑफ पर्टिकुलर्स हमें लगने वाले हैं और क्वांटिटी भी हमने यहाँ पे निकाली है। टोटल हम यहाँ पे देखेंगे कि खर्चा हमारे पास कितना आएगा, वो आएगा 440 रुपीज। ये आपने निकाला है estimation चिकन बनाने के लिए। इसी तरीके से आपको एस्टिमेट करना है कि बिल्डिंग बनाने के लिए हमें कितना खर्चा आएगा, रोड बनाने के लिए कितना खर्चा आएगा और कोई Civil Engineering स्ट्रक्चर बनाने के लिए कितना खर्चा आएगा। इसको हम बोलते हैं estimation. अब हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या डिस्कशन करेंगे, उसमें हम सबसे पहली एक्टिविटी साइट क्लीनिंग के बारे में बात करेंगे। साइट क्लीनिंग की बात करने से पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा मेजरमेंट शीट हम एक्सेल में कैसे बनाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक्सेल में एक मेजरमेंट शीट बनाया है। सबसे पहले आपको हेडिंग में लिखना है मेजरमेंट शीट। मेजरमेंट शीट लिखने के बाद आपको पता है सीरियल नंबर सबसे पहले आता है, डिस्क्रिप्शन ऑब्लिक पर्टिकुलर्स, जैसे हमने यहाँ पे देखा है कि क्या क्या आइटम हमें चाहिए उसके हिसाब से हमने यहाँ पे क्वांटिटी निकाली है, उसके हिसाब से हमने रेट से मल्टीप्लाई किया है, टोटल कॉस्ट हमारे पास आ गया है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं यूनिट। अभी हमने देखा है चिकन हमने एक केजी लिया है तो हमारा जो यूनिट था वो था केजी। इसी तरीके से हम यहाँ पे हर एक पर्टिकुलर का यूनिट लिखेंगे। उसके बाद नंबर ऑफ आइटम्स हम यहाँ पे लिखेंगे कि अगर हमारे पास एक कॉलम है, फॉर एग्जांपल एक कॉलम है, अगर हमें उसका कंक्रीट निकालना है तो क्यूबिक मीटर में हम निकालेंगे। नंबर्स कितने हैं, कितने नंबर ऑफ कॉलम्स हमारे पास है, एक कॉलम है तो यहाँ पे हम 1 लिखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे लेंथ, ब्रेड्थ और you can say width, height और you can say depth, ये तीन डायमेंशंस हमारे पास होनी चाहिए जो हमें ड्राइंग से एक्सट्रैक्ट करनी है, ड्राइंग से कलेक्ट करनी है। उसके बाद इन तीनों डायमेंशन उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्वांटिटी आएगी। हमारे पास जो रिमार्क्स होंगे वो हम यहाँ पे देखेंगे जब हम आने वाले लेक्चर्स में डिस्कशन करेंगे। आई होप मेजरमेंट शीट आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हमें एक्सेल में मेजरमेंट शीट बनाना होता है, इसमें हमें डाटा कैसे फिल करना है वो हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे। यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करना चाहूंगा। यहाँ पे हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात करेंगे जो हमें estimation में हेल्प करेंगे। फॉर एग्जाम्पल पहली जो टर्म है हमारी वो है वॉल्यूम। वॉल्यूम की अगर हम बात करेंगे, वॉल्यूम हम कैसे निकालते हैं, ये हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, इसकी हम लेंथ ले लेंगे, इस ऑब्जेक्ट की हम विड्थ और you can say breadth ले लेंगे, इस ऑब्जेक्ट की हम हाइट और you can say depth ले लेंगे। तीनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास वॉल्यूम आएगा। हम मैंने वही यहाँ पे लिखा है मोड ऑफ मेजरमेंट, हमें क्या करना है, लेंथ को मल्टीप्लाई करना है ब्रेड्थ के साथ और you can say width के साथ, उसको हमें मल्टीप्लाई करना है हाइट के साथ और you can say depth के साथ। तो अगर हम तीनों, ये भी मीटर में है, ये भी मीटर में है, ये भी मीटर में है, तो यहाँ पे जो हम यूनिट लिखेंगे इस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए वो हम लिखेंगे क्यूबिक मीटर। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं एरिया। अगर हमें एरिया निकालना होगा किसी भी चीज का, फॉर एग्जांपल हमें किसी वॉल के ऊपर पेंट करना है या हमें किसी वॉल के ऊपर प्लास्टर करना है, जहां पे हमारी जो थर्ड डायमेंशन होती है वो नेग्लिजिबल होती है। यहां पे अगर हम देखते हैं, यहां पे जो लेंथ है फॉर एग्जांपल वो है 4 मीटर, यहां पे जो विड्थ है वो है 1 मीटर और यहां पे जो हाइट है वो है 0.5 मीटर। तो यहां पे हमारे पास तीनों डायमेंशंस है। अगर हम एरिया की बात करेंगे, कोई एक डायमेंशन नेग्लिजिबल होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम पेंटिंग की बात करेंगे, हम क्या करते हैं, लेंथ ले लेते हैं वॉल की, हाइट ले लेते हैं वॉल की जिसपे हमें पेंट करना है। हम थिकनेस की बात नहीं करते हैं क्योंकि हमारी जो थिकनेस होती है वो नेग्लिजिबल होती है। इसी तरीके से अगर हमें प्लास्टर करना होगा वॉल के ऊपर, हम क्या करते हैं, लेंथ ले लेते हैं वॉल की और हाइट ले लेते हैं वॉल की, उस केस में हम यहाँ पर थिकनेस नहीं ले लेते हैं। इसी तरीके से हमें अगर एरिया की बात करनी है, लेंथ को हमें मल्टीप्लाई करना है ब्रेड्थ और you can say height के साथ, हमारा जो यूनिट होगा वो होगा स्क्वायर मीटर। लेंथ हमारा मीटर में होगा, ब्रेड्थ और you can say height जो होगी वो भी मीटर में होगी। दोनों को हम जब मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास स्क्वायर मीटर आता है। अब हम बात करेंगे इनोमरेटेड क्वांटिटी की। इनोमरेटेड क्वांटिटीज क्या होती है, जिनकी कैलकुलेशन हम नंबर्स में करते हैं, काउंटिंग जिनकी हम नंबर्स में करते हैं। फॉर एग्जांपल हमें कोई पेन लेना है, हम दुकानदार के पास जाएंगे, हम बोलेंगे हमें 1 पेन चाहिए, 2 पेन चाहिए, 3 पेन चाहिए। ऐसे हम नहीं बोलेंगे कि हमें 5 क्यूबिक मीटर पेन चाहिए, 6 क्यूबिक मीटर पेन चाहिए। तो जिनकी हम काउंटिंग नंबर्स में करते हैं उसको हम बोलते हैं इनोमरेटेड क्वांटिटी। तो यहाँ पे हम नंबर्स और you can say pieces में कैलकुलेशन करेंगे। इसका जो यूनिट लिखना है हमें वो लिखना है नंबर्स। आफ्टर that हम बात करते हैं रनिंग मीटर की। अगर हमारे पास कोई पाइप है, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास पाइप है, तो इस केस में जो हम कैलकुलेशन करते हैं वो करते हैं रनिंग मीटर में। इसका जो यूनिट होता है वो होता है मीटर।
आपने सुना होगा या आपने पढ़ा भी होगा, देखा भी होगा, कैलकुलेशंस भी की है, जहां पे मास की बात आती है। फॉर एग्जांपल हमें स्टील मार्केट से लेना है तो हम क्या करेंगे, हम 10 केजी, 12 केजी, 20 केजी, केजीज में स्टील हम परचेज करते हैं मार्केट से, तो ये जो यूनिट होगा वो होगा केजी। आई होप यहाँ तक आपको पूरा समझ में आया होगा, आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। मेरी आप लोगों से एक पर्सनल रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अपने फ्रेंड्स तक भी पहुंचाया करो। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट एक्टिविटी साइट क्लीनिंग के बारे में। ड्राइंग को हम रीड करेंगे, ड्राइंग से डाटा कलेक्ट करेंगे, एक्सेल को इनपुट दे देंगे, उसके बाद हम यहाँ पे क्वांटिटी निकालेंगे साइट क्लीनिंग की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, थैंक यू।